गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपको अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की the Hindu Editorial Vocabulary की। आज का जो हमारा पहला एडिटोरियल दिया गया the Hindu का, उसका हेडिंग है income and quotas on creamy layer. Income and quotas on creamy layer. पहला जो एडिटोरियल दिया गया है आरक्षण के बारे में दिया गया है। अभी एक सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया है, हरियाणा सरकार के बारे में बातें कही गई है कि हरियाणा सरकार एक बार फिर से जो एक क्रीमी लेयर होती है जो ओबीसी के लिए निर्धारित की जाती है आरक्षण के लिए, ओबीसी मतलब अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए जो निर्धारित की जाती है क्रीमी लेयर, तो उसके बारे में एक पुनर्विचार करने के लिए कहा है हरियाणा, हरियाणा सरकार को। तो इम्पोर्टेंट एडिटोरियल है, इसको आप ज़रूर करके पढ़िएगा। तो शुरुआत करते हैं पहले वर्ड से। आज का जो हमारा पहला वर्ड है वो है अफ्लुएंट। अफ्लुएंट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज़ हुआ है। अफ्लुएंट का मतलब होता है अमीर व्यक्ति से, ऐसा व्यक्ति जिसके पास संसाधनों की किसी भी तरह से कोई कमी ना हो, बहुत ज़्यादा अमीर होना, धनवान होना, समृद्ध होना, उसे बोला जाता है affluent. If you are affluent you have a lot of money. Synonyms आप देख सकते हैं वेल्दी, प्रॉस्परस, रिच और मनीड। एंटोनिम्स है पुअर, पेनीलेस, एम्पावरिश्ड और डेस्टिट्यूट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं cigarette smoking used to be more common among affluent people. तो एग्जाम्पल में कहा गया है कि जो सिगरेट स्मोकिंग है वो काफ़ी कॉमन पाई जाती है, जो कि अमीर व्यक्ति होते हैं, धनवान धनवान व्यक्ति होते हैं, उनके बीच में ये कॉमन सी एक चीज़ पाई जाती है सिगरेट स्मोकिंग। अगला हमारा शब्द है प्रोपोनेंट। प्रोपोनेंट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज़ हुआ है। प्रोपोनेंट का आ, मतलब होता है किसी भी तरह का कोई विचार है, कोई आइडिया है तो उसको समर्थन करने वाला, समर्थक, जो उस विचार को या किसी भी तरह की चीज़ को कोई सपोर्ट करे, समर्थन करे उसको, उसे बोला जाता है proponent. If you are a proponent of a particular idea और course of action, you actively support it, that is called proponent. Synonyms आप देख लीजिए, सपोर्टर, प्रमोटर, एक्सपोनेंट और एडवोकेट। एंटोनिम्स है ओपोनेंट, एनिमी, एंटागोनिस्ट और एडवर्सरी। एग्जाम्पल देख लीजिए, he was identified as a leading proponent of the values of progressive education. कि प्रोग्रेसिव जो एजुकेशन है उसके लिए एक व्यक्ति की बात की जा रही है कि वो आइडेंटिफाई किए गए हैं कि वो एक उसके प्रबल समर्थक है। किसके प्रबल समर्थक हैं वो? कोई व्यक्ति की बात हो रही है तो किसके प्रबल समर्थक हैं वो? प्रोग्रेसिव एजुकेशन के वो क्या हैं? प्रबल समर्थक हैं। अगला हमारा शब्द है क्राइटेरियन। क्राइटेरियन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। क्राइटेरियन का मतलब होता है किसी भी चीज़ की कसौटी, मानदंड, मतलब क्राइटेरिया। आपने वर्ड क्राइटेरिया आपने सुना होगा वर्ड, तो ये क्राइटेरियन भी उसी से है और सिमिलर वर्ड है, मतलब उसी से लिया गया है। कसौटी, मानदंड या मापदंड होना किसी चीज़ के, उसे बोला जाता है criterion. A criterion is a factor on which you जज और decide something, that is called criterion. Synonyms आप देख सकते हैं स्टैंडर्ड, मेजर, बेंचमार्क और पैटर्न। एंटोनिम्स है पॉसिबिलिटी, प्रोबेबिलिटी, गेस और चेंज।
एग्जाम्पल देख लीजिए, domicile. Domicile is an important criterion for citizenship of any country. Domicile होता है कि किसी देश का या किसी राज्य का कोई जो स्थायी निवासी होता है उसका जो प्रमाण पत्र होगा, राज्य का भी हो सकता है देश का भी होता है प्रमाण पत्र, जैसे हमारा पहचान पत्र होता है या किसी कागज़ पे लिख के जो ये निर्धारित करे कि हम किसी देश के या किसी राज्य के स्थायी निवासी है तो उसे बोला जाता है डोमिसाइल। आप लोगों को पता ही होगा, कंपटीशन की तैयारी अगर आप करते हैं तो ये चीज़ आप कॉमन सी चीज़ है डोमिसाइल। तो बोला गया है कि domicile is an important criterion for citizenship of any country. तो किसी भी देश के लिए वहाँ की जो नागरिकता का प्रमाण मतलब होना, उसके लिए डोमिसाइल वहाँ का वो स्थायी नागरिक है, वो प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है, तभी माना जाएगा कि वो किसी देश का कोई मतलब सिटीज़न है, वहाँ का वो नागरिक है। अगला हमारा अ, अगला हमारा शब्द है कॉन्ट्रेरी। कॉन्ट्रेरी वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज़ हुआ है। कॉन्ट्रेरी का मतलब होता है किसी भी बात के विरुद्ध होना, विपरीत होना, प्रतिकूल होना या विरोधी होना किसी चीज़ का, उसे बोला जाता है कॉन्ट्रेरी। कंप्लीटली डिफरेंट और opposite, that is called contrary. Synonyms आप देख लीजिए, अपोजिट, रिवर्स, अपोज्ड और ऑब्स्टिनेट। एंटोनिम्स है सिमिलर, लाइक, अलाइक और कोऑपरेटिव। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, I thought it was possible but she took the contrary view. मैंने सोचा कि किसी काम के बारे में बात हो रही है कि ये जो काम है वो पॉसिबल है, मतलब संभव है, परंतु किसी की लड़की की बात हो रही है कि उसकी राय जो थी उस काम पर या किसी भी विचार पर वो बिल्कुल उससे उलट थी, बिल्कुल उसके विपरीत थी। यहाँ से हमारा दूसरा एडिटोरियल शुरू हो रहा है। हेडिंग आप देख सकते हैं, dissension in the ranks on crisis in Congress state units. Dissension in the ranks on crisis in Congress state units. जो पहला एडिटोरियल था उसमें कम वर्ड है, दूसरे में ज़्यादा वर्ड्स हैं। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। वोकैब पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको पढ़ सकते हैं दूसरे एडिटोरियल को, क्योंकि इसमें वोकैब काफ़ी ज़्यादा है। तो ये जो बातें कही गई हैं ये कांग्रेस पार्टी के बारे में बातें कही गई हैं। केवल तीन ही राज्यों में कांग्रेस सरकार है अभी जो रन हो रही है, मतलब जिनका शासन है तीन राज्यों में, राजस्थान है, छत्तीसगढ़ है और अपना पंजाब है। तो यही तीन राज्य है, राजस्थान, पंजाब और छत्तीसगढ़, जिसमें कांग्रेस की सरकार है। तो इसका इसके बारे में बातें कही गई कि आपस में जो वहाँ की लीडरशिप है, जैसे भी एग्जांपल आपको पंजाब का ही दे देता हूँ, जैसे वहाँ पे बीजेपी से जो आया है नवजोत सिंह सिद्धू और वहाँ के जो अभी प्रेजेंट में मुख्यमंत्री है पंजाब के कैप्टन अमरिंदर सिंह, तो उनके बारे में भी बातें कही कि इस तरह से मतलब पॉलिटिकली जो है मतभेद है आपसी लीडर्स के बीच में, तो इसके बारे में बातें कही गई हैं। इंपॉर्टेंट तो नहीं है, वोकैब पॉइंट ऑफ व्यू से आप पढ़ सकते हैं। इसका जो पहला वर्ड है वो डिसेंशन। डिसेंशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज़ हुआ है। डिसेंशन का मतलब होता है आपसी मतभेद होना, किसी बात को लेकर अनबन होना, आपसी लड़ाई या किसी बात को लेकर विरोध होना आपस में, उसे बोला जाता है dissension. Dissension is disagreement and argument, that is called dissension. Synonyms आप देख लीजिए, डिसएग्रीमेंट, डिस्कॉर्ड, कन्फ्लिक्ट और डिस्प्यूट। एंटोनिम्स है पीस, एग्रीमेंट, हार्मनी और अकॉर्ड। इसके एंटोनिम्स है डिसेंशन वर्ड के।
एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the tax cut issue has caused dissension among administration officials. जो ये एडमिनिस्ट्रेशन में जो भी ऑफिशियल्स थे, अधिकारी थे, वो टैक्स रेट के बारे में जो कर में जो कटौती होनी थी उस इशू के बारे में उनके उनमें आपस में मतभेद था। मतलब कोई चाह रहा था कि टैक्स कट हो, कोई नहीं चाह रहा था कि टैक्स जो दर कर में जो करों की जो दरें हैं उसमें कटौती हो, और कुछ मतलब अधिकारी जो ये चाह रहे थे कि कर, कर जो है ये टैक्स जो है उसमें उसकी दरों में कटौती ना हो। तो इसके बारे में उनके बीच में क्या थी, असहमति थी, मतभेद थे इस बात को लेकर। अगला हमारा शब्द है मैलकंटेंट। मैलकंटेंट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। मैलकंटेंट का मतलब होता है किसी बात को लेकर असंतुष्टि होना, न, अपनी नाराज़गी जाहिर करना, विरोधी हो जाना या विद्रोही हो जाना, उसे बोला जाता है malcontent. A person who is not satisfied with the situation and complains, that is called malcontent. And uh, synonyms आप देख सकते हैं डिसअफेक्टेड, डिससेटिस्फाइड, अनहैप्पी और डिसकंटेंटेड। एंटोनिम्स है हैप्पी, सेटिस्फाइड, कंटेंटेड और कंटेंटेड और ग्रेटिफाइड। एग्जाम्पल आप देख लीजिए, one of them was a malcontent soldier, कि किसी सिपाही की बात हो रही है, मतलब सैनिक की बात हो रही है कि उनमें से कोई किसी सैनिक की बात हो रही है कि सभी सैनिकों में से एक सैनिक ऐसा था जो कि असंतुष्ट था, मतलब एक तरह से नाराज़गी जाहिर कर रहा था, वो असंतुष्ट था किसी बात को लेकर। अगला हमारा शब्द है बिलीगर्ड। बिलीगर्ड वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। बिलीगर्ड का मतलब होता है समस्याओं एवं कई तरह की कठिनाइयों से घिरे हुए रहना या किसी भी चीज़ से घिर जाना एकदम से, उसे बोला जाता है बिलीगर्ड। और मोस्ट प्रोबेबली ये यूज़ होता है वर्ड समस्याओं या मतलब डिफिकल्टीज की सेंस में घिर जाना, उसे बोला जाता है beleaguered. A beleaguered person, organization or project is experiencing a lot of difficulties, opposition or criticism, that is called beleaguered. Synonyms आप देख लीजिए, besieged, troubled, blockaded और embattled. Antonyms है added, carefree, unworried और jaunty. Example देख लीजिए, heavy rains have beleaguered much of Mumbai city, कि बहुत सारी जो मूसलाधार बारिश हुई है उसने पूरे जो मुंबई शहर को है समस्या में डाल दिया है, प्रॉब्लम में डाल दिया है, या पूरी जो मुंबई सिटी है वो बारिश के कारण मतलब जल भराव हो गया है, तो चारों तरफ से वो घिर गई है पानी से। अगला हमारा शब्द है इम्पेरेटिव। इम्पेरेटिव वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज़ हुआ है। इम्पेरेटिव का मतलब होता है ऐसा कोई काम या ऐसी कोई चीज़ जो बहुत ज़रूरी हो, अत्यावश्यक हो, बहुत ज़्यादा आवश्यक होना, ज़रूरी होना, उसे बोला जाता है imperative. It, if it is imperative that something be done, that thing is extremely important and must be done. That is called imperative. Synonyms आप देख सकते हैं essential, necessary, vital और crucial. Antonyms है minor, unnecessary, needless और inessential. Example आप देख सकते हैं, it was imperative that he act as naturally as possible, कि ये बहुत ज़रूरी हो गया था कि वो इस तरह से व्यवहार करे जो उसका बिल्कुल एकदम स्वाभाविक जहाँ तक मतलब संभव हो सके उसे अपने स्वाभाविक तरीके से व्यवहार करना चाहिए, जैसे वो नेचुरली बिहेव करता है उस तरह से उसके उसे वो व्यवहार करना चाहिए। अगला हमारा शब्द है हिल्ट। हिल्ट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। हिल्ट का मतलब होता है पूरी तरह से, मतलब पूरी तरह से किसी चीज़ के बारे में हम बात बोल रहे हैं, मैक्सिमम मैक्सिमम एक्सटेंट तक, पूरी तरह से, पूर्णतया, फुल्ली, उसको बोला जाएगा hilt. To the hilt and up to the hilt mean a maximum extent possible or as fully as possible, that is called hilt. Synonyms आप देख लीजिए, हैंडल, ग्रिप, फिस्टफुल और कंप्लीटली। एंटोनिम्स है रिलीज, टॉप और मेहैप। एग्जाम्पल देख लीजिए, I I will defend you to the hilt, कि मैं तुम्हारी जो है पूरी तरह से क्या है तुम्हारा समर्थन करता हूँ, एकदम पूरी तरह से, पूर्णतया मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारा समर्थन करता हूँ। अगला हमारा शब्द है रिबेलियन। रिबेलियन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। रिबेलियन का मतलब होता है बगावत करना। ये पॉलिटिकल पार्टी की बात हो रही है यहाँ पे, राजनीतिक दल की बात हो रही है, तो बगावत करना वो देश के साथ भी हो सकती है, किसी भी समूह के साथ भी हो सकती है, किसी भी पार्टी के साथ हो सकती है। तो किसी से बगावत करना, विद्रोह करना या राजद्रोह करना, उसे बोला जाएगा rebellion. A rebellion is a violent organized action by a large group of people who are trying to change their country's political system. That is called a rebellion. Synonyms आप देख लीजिए, रिवोल्ट, अपराइजिंग, इंसरेक्शन और रेवोल्यूशन। एंटोनिम्स है ओबीडियंस, पीस, हार्मनी और अलायंस। इसके एंटोनिम्स हैं रिबेलियन वर्ड के। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, voting against the leader of the party was an act of open rebellion, कि जो पार्टी का लीडर था, जो लीडर कर रहा था, मतलब प्रेसिडेंट था जो पार्टी का, उसके खिलाफ मतलब ओपनली वोट करना एक बगावत का सुर था, विद्रोह का सुर था, मतलब वो खुले तौर पे उसके खिलाफ वोटिंग करना एकदम से क्या हो गया, वो बगावत हो गई किस्म से। अगला हमारा शब्द है इनकम्बेंट। इनकम्बेंट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इनकम्बेंट का मतलब होता है वर्तमान समय में किसी भी पद पर कोई विद्यमान अधिकारी या पदाधिकारी, उसे बोला जाता है इनकम्बेंट। जैसे हमारे वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, उनको बोला जाएगा incumbent prime minister of India. A person who is currently in an official position is called incumbent. Synonyms आप देख लीजिए, ऑक्यूपेंट, ऑफिस होल्डर, ऑब्लिगेटरी और करंट। एंटोनिम्स है कैंडिडेट, नॉन करंट, ऑप्शनल और अननेसेसरी। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the present incumbent of the Rashtrapati Bhavan, कि राष्ट्रपति भवन की बात हो रही है कि राष्ट्रपति भवन में जो प्रेजेंट में जो इनकम्बेंट प्राइम मिनिस्टर है उनकी, माफ़ कीजिएगा, प्रेसिडेंट है, उनकी बात हो रही है।
अगला हमारा शब्द है इंस्टेंस। इंस्टेंस वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इंस्टेंस का मतलब होता है हम किसी बात का उदाहरण हम पेश कर रहे हैं, कोई मिसाल के तौर पर हम एग्जाम्पल दे रहे हैं किसी चीज़ का, उसे बोला जाता है instance. An instance is a particular example और occurrence of something that is called instance. Synonyms आप देखते हैं केस, एग्जाम्पल, इलस्ट्रेशन और सैंपल। एंटोनिम्स है हाइड, प्रेजेंट, रिपीटिशन और सर्टेनिटी। इसके एंटोनिम्स है इंस्टेंस वर्ड के। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, you must file your taxes on time for instance, कि उदाहरण मिसाल के तौर पर तुम्हें जो अपनी आयकर की जो टैक्स फाइल है वो टाइम से तुम्हें मतलब आयकर अपना देना चाहिए, उसको डिपॉजिट करवा देना चाहिए। अगला हमारा शब्द है कन्फ्रंट। कन्फ्रंट वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। कन्फ्रंट का मतलब होता है किसी चीज़ का सामना करना, किसी चीज़ से जूझना, लड़ना किसी चीज़ से, उसे बोला जाएगा confront. If you are confronted with a problem, task or difficulty, you have to deal with it. That is called confront. Synonyms है face, tackle, meet और brave. Antonyms है avoid, evade, abandon और fear. Example आप देख सकते हैं, she was confronted with severe money problems, कि वो बहुत ज़्यादा जो गंभीर समस्याएं हैं, किसी लड़की की बात हो रही है कि वो बहुत ज़्यादा गंभीर समस्याओं से जो है वो सामना कर रही है, उससे वो जूझ रही है। अगला हमारा शब्द है कम कममराइड, कममराइडरी, कम कैमरा कैमराइडरी, माफ कीजिए, कैमराइडरी है, कैमराइड कैमराइडरी, कैमराइडरी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कब कैमराइडरी, हाँ कैमराइडरी, ठीक है, कैमराइडरी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कैमराइडरी का मतलब होता है साथ काम करने वालों के बीच में आपस में मित्रता, विश्वास की भावना या सौहार्द की भावना होना, मतलब मिलजुल कर काम करे, पारस्परिक विश्वास होना, उसे बोला जाता है camaraderie. Camaraderie, a feeling of friendship and trust among a group of people who work together or share an experience. That is called camaraderie. Synonyms आप देख लीजिए, फ्रेंडशिप, फेलोशिप, एमिटी और फ्रेंडलीनेस। एंटोनिम्स है हेट, लोनलीनेस, सॉलिट्यूड और एनमिटी। इसके एंटोनिम्स है कैमराइडरी वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए, a spirit of camaraderie is not always seen among people from the same fraternity, कि कई बार देखा जाता है कि जो सेम बिरादरी के लोग होते हैं उनमें भी आपस में जो है प्यार की भावना नहीं होती है, सौहार्द की भावना नहीं होती है, पारस्परिक विश्वास उनके बीच में नहीं देखा जाता है सामान्य तौर पर।
अगला हमारा शब्द है काडर। काडर वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। काडर का मतलब होता है किसी भी प्रकार के संगठन का कोई सदस्य होना, किसी समूह का कोई सदस्य, तो उसे उसे बोला जाएगा cadre. A member of this kind of group that is called cadre. Synonyms आप देख लीजिए, सेल, फ्रेमवर्क, ग्रुप, स्टाफ और स्क्वाड। एंटोनिम्स है एज, अंडर एम्प्लॉयमेंट और वर्कलेसनेस। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, they were to become the cadres of the new communist party, कि वो किसी किन्हीं लोगों की बात हो रही है कि वो जो न्यू कम्युनिस्ट पार्टी है उसके वो सदस्य बन गए हैं। अगला हमारा शब्द है वेपिड। वेपिड वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। वेपिड का मतलब होता है ऐसे, मतलब एकदम से नीरस होना, अरुचिकर, अनइंटरेस्टिंग होना, बिल्कुल एकदम फीका फीका होना, मतलब जिसमें किसी प्रकार की रुचि ना हो, या इस तरह से बिहेव करना किसी के साथ, नीरसता होना चीज़ों में जो कि अरुचिकर हो बिल्कुल से, इनइंटरेस्टिंग। देख लीजिए, विदाउट एनी इंटेलिजेंस और interest, that is called vapid. Synonyms आप देख सकते हैं, इंसिपिड, डल, बोरिंग और टीडियस। एंटोनिम्स है एक्टिव, टेस्टी, रोमांटिक और अमेजिंग। इसके एंटोनिम्स हैं वेपिड वर्ड के। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, Meera's husband had a vapid personality and he rarely laughed. कि जो मीरा के हस्बैंड की बात हो रही है कि वो बहुत ही नीरस किस्म के जो पर्सनैलिटी है, मतलब इस तरह के वो व्यक्ति हैं जो कि एंड मतलब बहुत ही कम वो हंसते हैं। तो इस तरह से किस तरह से किस तरह के व्यक्ति हैं उनके हस्बैंड, मीरा के हस्बैंड एक नीरस व्यक्ति है, मतलब अनइंटरेस्टिंग पर्सन है। तो ये वेपिड वर्ड आज के the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द था। तो इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.